Hello and welcome to Unnati IAS। आज से हम शुरू करने जा रहे हैं IGNOU Assistant Registrar के सिलेबस में Mock Test हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज हमारे दो Mock Test अपलोड किए जाएंगे हमारे चैनल पर, जो कि दोनों General studies से रिलेटेड होंगे, सामान्य अध्ययन से रिलेटेड होंगे। और कल हम 23 जनवरी को तीन लेक्चर पार्ट टू से रिलेटेड अपलोड करेंगे, तीन Mock Test. उसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने की हमारी कोशिश रहेगी। और यहाँ पर भी Mock Test में मैंने हालांकि आपको नंबर वाइज तो ये 25 से 30 क्वेश्चन दिख, दिखाई दे सकते हैं, लेकिन रियल में ये मैंने एक एक क्वेश्चन में चार चार पाँच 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 फैक्ट्स को कवर किया है, जिस तरह आप ये देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। और मैं Bilingual सीरीज है ये, इसमें आपको English हिंदी दोनों में ही क्वेश्चन विद आंसर एक्सप्लेनेशन के साथ प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अनुच्छेद और एक साइड में मूल अधिकार दिए हुए हैं। अनुच्छेद 19 क्लॉज 1 सम्मेलन, अनुच्छेद 19 क्लॉज 2 संघ, अनुच्छेद 19 क्लॉज 3 संचरण, अनुच्छेद 19 क्लॉज 4 वाक्य एवं अभिव्यक्ति। आपको इसको सुमेलित करना है। इसी तरह English में भी दिया हुआ है, match the following article and fundamental rights. Article 19 A sorry 19 1 conference, 19 2 union, 19 3 movement, 19 4 speech and expression. इसमें से आपको बताना है कि सही सुमेलन कौन सा है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 4 1 2 3, पहले का 4 दूसरे का 1, यानी कि आर्टिकल 19 क्लॉज 1 वाक्य एवं अभिव्यक्ति की के बारे में बात करता है, स्पीच एंड एक्सप्रेशन के बारे में बात करता है। आर्टिकल 19 क्लॉज 2 सम्मेलन यानी कि यूनियन के बारे में बात करता, सॉरी कॉन्फ्रेंस के बारे में बात करता है। आर्टिकल 19 क्लॉज 3 यूनियन के बारे में बात करता है और क्लॉज 4 संचरण यानी कि मूवमेंट के देश के भीतर कहीं पर भी आवागमन के बारे में बात करता है कि बिना रोक टोक आप देश के अंदर कहीं पर भी संचरण कर सकते हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन एक क्वेश्चन एक स्लाइड पर हमने क्वेश्चन ले लिया है और दूसरी स्लाइड पर आंसर का एक्सप्लेनेशन दे दिया है विद आंसर। दूसरा क्वेश्चन है, सही कथन चुनिए निम्नलिखित में से। अनुच्छेद 23 कारखानों में बच्चों के नियोजन का प्रतिबंध और अनुच्छेद 24 बलात् श्रम का प्रतिषेध। इसी तरह English वर्जन इसका choose the correct statement. First statement है article 23 is related to prohibition of employment of children in factories और statement 2 article 24 is related to prohibition of forced labour. इसमें से आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है या कौन दोनों सही है या कोई सही नहीं है या कोई एक सही है। तो इसका आंसर है डी, कोई नहीं, यानी कि हमने इसको शफल कर दिया है। आर्टिकल 23 बलात् श्रम से रिलेटेड है, बलात् श्रम का प्रतिषेध प्रोहिबिशन ऑफ फोर्स्ड लेबर, और article 24 prohibition of employment of children in factories, children in factories कारखानों में बच्चों का नियोजन का प्रतिबंध।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूल अधिकारों के उल्लंघन पर कौन सा अनुच्छेद नागरिकों को उच्च न्यायालय में जाने के लिए प्राधिकृत करता है? Which article authorise citizens go to the high court on violation of fundamental rights? High court का यहां आपको बहुत ध्यान से देखना है, इसको हाई कोर्ट में जाने के लिए अधिकृत करता है। हाई कोर्ट में जाने के लिए कौन सा आर्टिकल अधिकृत करता है? आर्टिकल 226, आर्टिकल 226। जबकि सुप्रीम कोर्ट में जाने के लिए आपको आर्टिकल थ्री सॉरी 32 अधिकृत करता है, आर्टिकल 32। और अनुच्छेद 226 आपको हाई कोर्ट में जाने के लिए का अधिकार देता है। चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूल अधिकार भारतीय नागरिक तथा विदेशियों दोनों को प्राप्त है? पहला, अल्पसंख्यकों के शिक्षा एवं संस्कृति संबंधी अधिकार। दूसरा ऑप्शन है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। ऑप्शन सी, मानव व्यापार के विरुद्ध प्रतिषेध। ऑप्शन डी, विचार अभिव्यक्ति एवं शांतिपूर्ण सम्मेलन का अधिकार। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा अधिकार भारतीय नागरिक यानी कि इंडियन सिटीजन्स और फॉरेनर्स दोनों को प्राप्त है। Which of the following fundamental rights is available to both Indian citizen and foreigners? Option A, right to education and culture of minorities. Option B, equality of opportunity in public opportunities in public services, sorry ये पब्लिक सर्विसेज होगा। Prohibition against human trafficking, right to thoughts expression and peaceful conference. इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, मानव व्यापार के विरुद्ध प्रतिषेध, प्रोहिबिशन अगेंस्ट ह्यूमन ट्रैफिकिंग। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट वन, अनुच्छेद 18 उपाधियों का अंत करता है। स्टेटमेंट टू, अनुच्छेद 18 भारतीय नागरिकों को केवल विदेशी राज्यों से उपाधि प्राप्त करने की छूट देता है। इसी तरह इसका इंग्लिश वर्जन है, choose the correct statement from the following. Statement first, article 18 ends the titles. Statement two, article 18 allows Indian citizens to obtain degrees only from foreign foreign states, यानी कि फॉरेन नेशंस। पॉलिटिकल साइंस की भाषा में कंट्री को स्टेट कहा जाता है, तो आप स्टेट से यहाँ राज्यों को, भारतीय राज्यों को लेकर कंफ्यूज ना हो। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, केवल एक, यानी कि अनुच्छेद 18 भारतीय नागरिकों को विदेशी राज्यों से उपाधि प्राप्त करने को निषेध करता है। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद 22 के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, गिरफ्तार करने के आधार पर सूचना देने का अधिकार। ऑप्शन बी, विधि व्यवसायी से परामर्श और प्रतिरक्षा कराने का अधिकार। ऑप्शन सी, दंडाधिकारी के सम्मुख 24 घंटे में यात्रा समय को हटाकर पेश होने का अधिकार। ऑप्शन डी, दंड अधिकारी द्वारा बिना अतिरिक्त निरोध दिए 24 घंटे में रिहा करने का अधिकार। इसमें क्वेश्चन में पूछा है कि अनुच्छेद 22 के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। Which of the following statement regarding article 22 is not correct? Right to give information on the basis of arrest, right to, option B, right to consult and immunize the legal practitioner, option C right to appear before the magistrate in 24 hours excluding the travel time, option D right to release in 24 hours without additional detention by the magistrate. इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, दंडाधिकारी के सम्मुख 24 घंटे में यात्रा समय को हटाकर पेश होने का अधिकार, जबकि इसका सही ये स्टेटमेंट गलत है, जबकि इसमें होता है दंडाधिकारी के सम्मुख 24 घंटे में यात्रा समय को मिलाकर पेश होने का अधिकार किसी भी व्यक्ति को दिया जाता है। यात्रा समय को मिलाकर 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना होता है, यानी कि right to appear before the magistrate in 24 hours including travel time, और वहां दिया हुआ था एक्सक्लूडिंग, स्टेटमेंट में हमारे एक्सक्लूडिंग दिया हुआ था। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत के आरंभिक नगरों का निर्माण किस नदी के किनारे हुआ था? पहला है option A Ganga, option B Sindhu नदी, ऑप्शन सी चंबल नदी, ऑप्शन डी झेलम नदी। The early cities of ancient India were built on the bank of which river? Option A Ganga, Indus, Chambal और झेलम। ये तो सभी को पता होगा कि सिंधु नदी के किनारे प्रारंभिक नगरों का को बनाना शुरू किया गया था। लगभग सैंतालीस सौ सैंतालीस सौ वर्षों पूर्व सिंधु नदी के किनारे कुछ आरंभिक नगरों का विकास हुआ था, हड़प्पन सिविलाइजेशन का। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा पुरापाषाणिक पुरा स्थल है? पहला भीमबेटका, दूसरा हुसंगी, तीसरा कुरनूल की गुफाएं। आपको क्वेश्चन हो सकता है कि टफ लग रहे हो, लेकिन मैंने इसी तरह से इसको फ्रेम किया है ताकि आपका एक एक क्वेश्चन में स्टेटमेंट को लेकर चार चार पांच पांच फैक्ट कवर हो जाएं और चार चार पांच पर पांच पांच क्वेश्चन भी कवर हो जाए। अगर यहां से देखा जाए तो इस क्वेश्चन में सही आ, सही मायनों में कि तीन क्वेश्चन कवर किए गए हैं। तो इस तरह आपको UPSC लेवल के भी क्वेश्चन, UPSC लेवल के ही क्वेश्चन मैंने यहाँ पर फ्रेम किए हैं ताकि आपको डिफिकल्टी लेवल वहां पर आप मेंटली एग्जाम में प्रिपेयर हो। Which of the following is a palaeolithic site? Bhimbetka, Husangi, Kurnool caves. तो पहला ऑप्शन है एक और तीन, ऑप्शन बी एक और दो, ऑप्शन सी दो और तीन, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी। पहला भीमबेटका मध्य प्रदेश, दूसरा हुसंगी कर्नाटक, तीसरा कुरनूल गुफाएं आंध्र प्रदेश में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? हल्लूर आंध्र प्रदेश, पयमपल्ली आंध्र प्रदेश, गुफरकाल कश्मीर, महागड़ा मध्य प्रदेश। ऑप्शन है वन टू थ्री, इसमें पूछा कौन सा सुमेलित नहीं है। ऑप्शन बी केवल टू, ऑप्शन सी वन थ्री और फोर, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। Which of the following is not correctly matched. इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर है वन टू थ्री। महागड़ा पुरास्थल उत्तर प्रदेश में अवस्थित है। महागड़ा पुरास्थल उत्तर प्रदेश में अवस्थित है, जबकि इसमें क्या हुआ था? मध्य प्रदेश। कौन सा सही सुमेलित नहीं है?
सॉरी, ये क्वेश्चन गलत हो गया है, यहां होगा क्वेश्चन कौन सा सही सुमेलित है, क्योंकि इसमें ऊपर के ये तीनों सही सुमेलित हैं। हल्लूर आंध्र प्रदेश में है, पयमपल्ली भी आंध्र प्रदेश में है और गुफरकाल कश्मीर में स्थित है, जबकि महागड़ा उत्तर प्रदेश में स्थित है। आगे देखते हैं, अगला है हमारा क्वेश्चन, निम्न में से सही कथन चुनिए। बुर्ज होम नामक पुरास्थल गर्तावासों के साक्ष्य मिले हैं। बुर्ज नामक बुर्ज होम नामक पुरास्थल से गर्तावासों के साक्ष्य मिले हैं और बुर्ज होम पुरास्थल वर्तमान में कश्मीर में स्थित है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। यानी choose the correct statement from the following. Evidence of pit houses has been found in the archaeological site named Burzahom. Burzahom site is presently located in Kashmir. Only one, only two, both और नन। तो इसका सही आंसर है दोनों, यानी कि उपरोक्त दोनों स्टेटमेंट ही सही है। अगला क्वेश्चन है, अल्फांसो डी अल्बुकर्क भारत में शासन करने वाले किस यूरोपीय देश का गवर्नर था? पहला स्पेन, दूसरा है डच, तीसरा है पुर्तगाल, चौथा England. Alfonso de Albuquerque was the governor of which European country ruled in India? या आपको पता होगा इन चारों ही कंट्रीज ने इंडिया पर शासन किया है, तो इनमें से किस कंट्री का ये गवर्नर था? तो इसका सही आंसर है सी पुर्तगाल, पोर्तुगीज गवर्नर था। ये भारत में पुर्तगाली सत्ता की स्थापना के में निर्णायक भूमिका द्वितीय गवर्नर अल्फांसो डी अल्बुकर्क की रही। वो 1503 में स्क्वाड्रन कमांडर के रूप में भारत आया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि arrange the following events in chronological order. पुर्तगालियों द्वारा गोवा को राजधानी बनाना, पुर्तगालियों द्वारा दमन पर अधिकार, पुर्तगालियों द्वारा दीव पर अधिकार, पुर्तगालियों द्वारा हरमुज जल संधि पर अधिकार। यानी कि इसमें से कौन सा इवेंट पहला हुआ था, कौन सा बाद में, इसी तरह आपको क्रोनोलॉजी में इसको सेट करना है। Mock test बनाने का एक पर्पस ये भी होता है कि जब आप Mock test सॉल्व करते हैं तो आपको अपने आप ही रियलाइज हो जाता है कि अरे शायद ये हमारा सेक्शन हमसे छूट गया तैयार करने से, तो आप उस सेक्शन को जाकर आपको रिकॉल हो जाता है, तो आप जाकर उसको सेक्शन को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि क्वेश्चन यहीं इसी Mock test से आएगा, सिर्फ इसका अपनी तैयारी को भी जज करने का मौका मिलता है। साथ ही साथ जो सेक्शन छूट जाते हैं, हो सकता है हर इंसान का दिमाग अलग चलता है, अलग वे में उसकी थिंकिंग चलती है, तो हो सकता है आप जो सेक्शन आप जो एरिया सोच पा रहे हो वो मैं नहीं सोच पा रहा हूँ, और जो मैं सोच रहा हूँ कि इस एरिया से पुटअप हो सकता है क्वेश्चन, वो आप नहीं सोच पा रहे हो, तो इसलिए एक ना इंटरलिंकिंग हो जाती है Mock test से, आपको एक पता चल जाता है कि ये अच्छा ये एरिया हमारा छूट चुका है, इसको भी एक बार नजर मार लेते हैं।
इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 4132, यानी कि सबसे पहले जो इवेंट हुआ था 1500 पुर्तगालियों द्वारा गोवा को राजधानी बनाया गया 1530 ईस्वी, यह भी एक फैक्ट है। पुर्तगाली पुर्तगालियों द्वारा दमन पर अधिकार 1539 ईस्वी, पुर्तगालियों द्वारा दीव पर अधिकार 1535, पुर्तगालियों द्वारा हरमुज जल संधि पर अधिकार 1515, सॉरी ये 1515 गलत है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, अच्छा ये सॉरी 1515। तो इसको क्रोनोलॉजी में इस तरह हमने स्टेटमेंट वाइज सारे रख दिए हैं इनकी ईयर वाइज। अब यानी कि पहला सबसे पहला होगा फोर्थ इवेंट, उसके बाद आएगा फर्स्ट इवेंट, उसके बाद थर्ड इवेंट 1535 और लास्ट में सेकंड इवेंट, यानी कि सबसे बाद में ये इवेंट हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से सही कथन चुनिए। आर्कियन चट्टानें पृथ्वी की प्राचीनतम चट्टानें हैं। प्रायद्वीपीय भारत का दो तिहाई भाग आर्कियन चट्टानों का बना हुआ है। इंग्लिश वर्जन इसका, choose the correct statement from the following. Archaean rocks are the oldest rock of the earth. Option statement two, two thirds of peninsular India is made up of Archaean rocks. Option A केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी दोनों, यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। निम्न में से कौन सी परतदार चट्टानें हैं? Which of the following is flaky rocks या फोल्डेड माउंटेन्स, परतदार होती हैं, सॉरी फोल्डेड, ये इसकी ट्रांसलेशन गलत हो गई है, फोल्डेड माउंटेन्स। आर्कियन क्रम, धारवाड़ क्रम, कुड़प्पा कुड़प्पा क्रम, यानी कि कुड़प्पा सीरीज, आर्कियन सीरीज और Dharwad series. Option A one और टू, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और तीन और ऑप्शन डी दो और तीन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दो और तीन। आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपरदन एवं निक्षेपण से फल के फलस्वरूप धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण होता है। ये प्राचीनतम परतदार चट्टानें हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के उत्तर में स्थित मैदानी भागों के संदर्भ में सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट वन, इसका निर्माण इयोसीन युग में हुआ है। स्टेटमेंट टू, उत्तरी भारत के मैदानी भागों में पुराना जलोढ़ बांगर तथा नया जलोढ़ खादर कहलाता है। ऑप्शन ए केवल वन, केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। इंग्लिश वर्जन है इसका, choose the correct statement with reference to the plains of the north of India, northern India. Statement one, it is built in Eocene era. Statement two, in the plains of northern India the old alluvial is called Bangar and the new alluvial are called Khadar. इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केवल दो। उत्तर भारत के विशाली विशाल मैदानी भाग का निर्माण क्वाटरनरी क्वाटरनरी एवं नियोजोइक महाकल्प के प्लेस्टोसीन एवं हेलोसीन कल्प में हुआ है। The vast plains of north India have been formed in the Pleistocene and Holocene eon of Quaternary और नियोजिक नियोजोइक पीरियड।
अगला क्वेश्चन है, भारत के भौतिक स्वरूप के संदर्भ में सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट वन, भारत के 40% से अधिक क्षेत्रफल पर मैदानी भाग पाए जाते हैं। स्टेटमेंट टू, भारत के 30% से अधिक क्षेत्रफल पर पठारी भाग पाए जाते हैं। Choose the correct statement regarding the physical character of India. Plains are found on more than 40% of area of India. Statement two, plateaus are areas are found on more than 30% area of India. Option A केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए केवल एक। भारत के 43.7% भाग पर मैदान तथा 27.7% भाग पर पठारों का विस्तार पाया जाता है। यानी कि भारत पहला स्टेटमेंट में क्या बताया गया था कि 40% से अधिक क्षेत्रफल पर मैदानी भाग पाए जाते हैं, जो कि स्टेटमेंट सही है, यानी कि 43.7% भाग पर मैदानी क्षेत्रों का विस्तार है। जबकि दूसरे स्टेटमेंट में कहा गया है कि 30% से अधिक भाग पर पठारी क्षेत्र पाया जाता है। तो दूसरे स्टेटमेंट में कहा गया कि भारत के 30% से अधिक क्षेत्रफल पर पठारी भाग पाए जाते हैं, तो जबकि सही स्टेटमेंट है, सही स्टेटमेंट यह है कि भारत के 27.7% भाग पर पठारों का विस्तार पाया जाता है, यानी कि 30% से कम, 30% से सॉरी कम भाग पर पाया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, जोरवे संस्कृति भारत के किस राज्य से संबंधित है? Jorwe culture is related to which state of India? Option A Uttar Pradesh, option B Maharashtra, option C Rajasthan, option D Madhya Pradesh. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। इस संस्कृति की कालावधि 1400 ईसा पूर्व से 700 ईसा ईसा पूर्व थी। अगला क्वेश्चन है, मदुमलाई राष्ट्रीय पार्क के संबंध में सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट वन, ये एक बाघ आरक्षित क्षेत्र भी है। स्टेटमेंट टू, ये केरल में स्थित है। ऑप्शन स्टेटमेंट थ्री, ये केरल और कर्नाटक के साथ सीमा साझा करता है। इंग्लिश वर्जन इसका है, choose the correct statement regarding Mudumalai national park. Statement one, it is also a tiger reserve. Statement two, it is located in Kerala. और statement three, it shares a border with Kerala and Karnataka. Option A केवल एक, ऑप्शन बी दो और तीन, ऑप्शन सी एक और तीन, ऑप्शन डी एक और दो। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी एक और तीन। मदुमलाई राष्ट्रीय उद्यान यानी कि राष्ट्रीय पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य एक बाघ अभ्यारण्य भी है जो भारत में तमिलनाडु के नीलगिरी जिले में नीलगिरी पहाड़ियों के उत्तर पश्चिमी किनारे पर स्थित है। ये कर्नाटक और केरल राज्यों के साथ अपनी सीमाओं का सा, को साझा करता है। Mudumalai national park and wild life sanctuary is also a tiger reserve located on the north western edge of the Nilgiri hills in the Nilgiri district of Tamil Nadu. It shares its border with the state of Karnataka and Kerala.
अगला क्वेश्चन है, किसानों के लिए विशेष रेलगाड़ी को निम्न में से किस स्थान के बीच शुरू किया गया है? ये करंट से रिलेटेड है। Between which of the following places special train has been started for the farmers? Option A Agra से Kanpur, Agra to Kanpur. Option B Devlali से दानापुर, ऑप्शन सी गाजियाबाद से चंद्रपुर, ऑप्शन डी पटना से कोलकाता। तो इसका सही आंसर है option B Agra sorry Devlali से दानापुर। किसानों की आय दुगनी करने से के उद्देश्य से बिहार के दानापुर से महाराष्ट्र के देवलाली तक किसानों के विशेष रेलगाड़ी का प्रारंभ किया गया है। अगला क्वेश्चन है, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास के संबंध में असत्य कथन चुनिए, यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट चुनना है। इस न्यास में कुल पंद्रह सदस्य हैं होंगे। ऑप्शन बी न्यास में, न्यास ट्रस्ट को कहते हैं, न्यास में एक सदस्य सदैव दलित समाज से होगा। न्यास के अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास होंगे। इस ऑप्शन डी मंदिर निर्माण के लिए प्राप्त धन के निवेश का फैसला केंद्र सरकार करेगी। Choose the false statement regarding the trust of Shri Ram Janmabhoomi pilgrimage area. Option A there will be a total of 15 members in this trust. Option B one member in the trust will always be from Dalit society. Option C the chairman of the trust will be Nritya Gopal Das. Option D the central government will decide the investment of funds received for the construction of the temple. इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मंदिर निर्माण के लिए प्राप्त धन के निवेश का फैसला केंद्र सरकार करेगी, जबकि ये स्टेटमेंट गलत है। हमें गलत स्टेटमेंट चुनना था, यानी कि ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। मंदिर निर्माण के लिए प्राप्त धन का निवेश का फैसला न्यास ही करेगा, यानी कि trust itself will decide the investment of funds received for the construction of the temple. अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? शिक्षा नीति 2020 के बारे में बात हो रही है। यह नीति तीन वर्ष से 18 वर्ष के सभी बच्चों के लिए शिक्षा की व्यवस्था करती है। ऑप्शन बी स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद यह देश की चौथी शिक्षा नीति है। ऑप्शन सी इस नीति में 2030 तक प्री स्कूल से माध्यमिक स्तर तक 100% सकल नामांकन अनुपात प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। इस नीति में त्रिभाषा फार्मूला लागू किया जाएगा। इसलिए मैंने आपको जो एनईपी का लेक्चर स्कीम से रिलेटेड थर्ड लेक्चर जो कवर कराया था, उसमें मैंने आपको ये बताया भी था कि आपको ब्रॉडली अपने माइंड को ब्रॉड वे में लेकर चलना है कि क्वेश्चन जरूरी नहीं है कि पार्ट टू से ही पूछ लिया जाए। ये करंट का भी टॉपिक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति करंट का भी टॉपिक है, इसलिए आपको करंट से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका इंग्लिश वर्जन है, which statement regarding national education policy 2020 is not correct. इसमें गलत स्टेटमेंट पूछा है। This policy provides for education for all children from three years to eighteen years. This is the fourth education policy of the country after attaining independence. This policy aims to achieve 100% gross enrollment ratio from preschool to secondary level by 2030. The tri, uh, trilingual formula will be implemented in this policy.
इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ये देश की चौथी शिक्षा नीति है, जबकि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ये देश की तीसरी शिक्षा शिक्षा नीति है। पहली उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी, दूसरी उन्नीस सौ छियासी में, जिसे उन्नीस सौ बयानवे में संशोधित किया गया। तो नई शिक्षा नीति नहीं थी, इसी में ही उन्नीस सौ छियासी वाली में अमेंडमेंट किया गया था, इसलिए आप इसको अलग नीति कंसिडर ना करें। और तीसरी शिक्षा नीति है दो हज़ार बीस, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी। अगला क्वेश्चन है, सुपोषित मां अभियान का प्रारंभ किस जिले से किया गया था? Option A Bahraich, option B Kota, option C Bundi, option D Bagor. From which district was the well educated mother campaign started? जबकि आप इसको शायद आपको इंग्लिश में भी अगर होगा तो यही देखने को मिलेगा, सुपोषित मां अभियान, सुपोषित मां कंपेन ही आपको इसका ट्रांसलेशन मिलेगी देखने को इंग्लिश में भी, सुपोषित मां कंपेन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कोटा। इस योजना की शुरुआत लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला द्वारा कोटा राजस्थान से की गई थी। अगला क्वेश्चन है NIRF India ranking, NIRF India ranking 2020 के संदर्भ में सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट वन, इसकी शुरुआत 2015 में की गई थी। स्टेटमेंट टू, इस रैंकिंग को नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों, ऑप्शन डी कोई नहीं। Which of the following correct statement with reference to NIRF India ranking 2020? It was started in 2015. This ranking is released by Niti Aayog. इसका सही आंसर है ऑप्शन ए केवल एक। इस रैंकिंग को मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है, ना कि नीति आयोग द्वारा, यानी कि आप शिक्षा मंत्रालय द्वारा इसको जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शुरू की गई प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की कार्य अवधि कब तक है? How long is the tenure of the recently launch prime minister Matsya Sampada Yojana? Option A 2020-21 से 2024-25, ऑप्शन बी 2020-21 से 2022-23, ऑप्शन सी 2019-20 से 2024-25, ऑप्शन डी 2020-21 से 2029-30। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 2020-21 से 2024-25। इस योजना को पांच वर्ष की कार्य अवधि के लिए शुरू किया गया है। और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने तीन राजधानियां बनाने की योजना बनाई है? पहला है उत्तराखंड, दूसरा है तेलंगाना, तीसरा option C Andhra Pradesh, option D Himachal Pradesh. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश। या आप में से बहुत से लोगों को पता होगा, लेकिन साथ ही इसमें एक उत्तराखंड जो ऑप्शन दिया हुआ है इसको भी आपको याद रखना है कि इसका हाल ही में एक ग्रीष्मकालीन राजधानी उत्तराखंड राज्य ने बनाई है जिसका नाम है गैरसैंण। गैरसैंण इसको ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया है, जबकि इसकी प्योर राजधानी कौन सी है? देहरादून।
लेकिन गैरसैंण को हाल ही में ग्रीष्मकालीन राजधानी के बारे के रूप में नामांकित घोषित किया गया है उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अगला लेक्चर हमारा दूसरा मॉक टेस्ट टू आएगा शाम तक, तो आप रेगुलर विजिट कीजिए चैनल पर। Thank you.